हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Success Junction, एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए noun की PRACTICE CLASS number दो। जी हां, इससे पहले हम noun की एक थ्योरी क्लास और एक प्रैक्टिस क्लास आपको करा चुके हैं। यह है PRACTICE CLASS number दो। आगामी जो भी परीक्षाएं आने वाली हैं, जैसे कि बात करें मध्य प्रदेश जेल प्रहरी, M P S I और LABOUR INSPECTOR, S S C और bank, इन सारे एग्जाम में जो है आपके लिए noun बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि noun से कम से कम तीन से चार तक प्रश्न देखे जा सकते हैं, जहाँ पर भी एक लार्ज मार्जिन में जहाँ पर भी English आती है वहाँ पर। तो आइए बिना समय गवाए चलते हैं noun की PRACTICE CLASS number दो के पहले प्रश्न पर। तो पहला क्वेश्चन है, choose the option that picks out all the nouns in the sentence. यानी कि आपको एक सेंटेंस दिया हुआ है, इसमें से आपको noun चुनना है और वो noun को पिक करके आपको आंसर में लिखना है। यही आपसे पूछा गया है। M P S I दो हज़ार सोलह में यह प्रश्न आया हुआ है। आइए देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, bravery and cowardice are controversial concept. तो इनमें आपको noun छांट करके लिखना है। तो ऑप्शन ए है कंट्रोवर्शियल कॉन्सेप्ट, क्या ये दोनों noun है? ऑप्शन बी है ब्रेवरी कोवार्डिस, क्या ये दोनों noun है? ऑप्शन सी है ब्रेवरी कॉन्सेप्ट, क्या ये दो noun दो ही noun है? और ऑप्शन डी है ब्रेवरी कोवार्डिस एंड कॉन्सेप्ट, क्या ये तीनों के तीनों noun है? आइए देख लेते हैं इसका आंसर क्या होने वाला है। तो इसका आंसर है डी, यानी कि ब्रेवरी कोवार्डिस एंड कॉन्सेप्ट, ये तीनों के तीनों noun है। तो इन तीनों का अर्थ क्या है वो हम आपको बता देते हैं। ब्रेवरी का अर्थ होता है बहादुरता, कोवार्डिस का अर्थ होता है कायरता और कॉन्सेप्ट का अर्थ होता है तरीका। तो क्या इन तीनों चीज़ों को हम देख सकते हैं? क्या इन तीनों चीज़ों को हम छू सकते हैं? नहीं। जिस जिस भी noun को हम छू नहीं सकते हैं, देख नहीं सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ महसूस कर सकते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम एब्स्ट्रैक्ट noun कहते हैं। हमने आपको थ्योरी की क्लास में आपको बताया है। तो तीनों की तीनों जो है वो noun है। और कौन से noun है? तो ये तीनों के तीनों एब्स्ट्रैक्ट noun है। M P S I दो हज़ार सोलह में ऐसा ही प्रश्न, ये सेम टू सेम प्रश्न आया हुआ है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है ये प्रश्न, ये तरीका जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आगामी परीक्षाओं के लिए। तो चलते हैं प्रश्न नंबर दो की ओर। तो ये आ गया आपके सामने क्वेश्चन नंबर दो। देखिए, choose the best option to complete the sentence. ये भी M P S I दो हज़ार सोलह का ही प्रश्न है। आपको फिल इन the blanks दिया हुआ है, तो इन ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन वहां पर बिल्कुल फिट बैठेगा वो आपको चुन करके यहाँ पर आंसर लगाना है। Walking down the street she noticed a dot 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 of house that looked strictly similar. इसका ऑप्शन ए है ट्रेल, ऑप्शन बी है ट्रेन, ऑप्शन सी है चेन और ऑप्शन डी है रो। तो आइए देख लेते हैं इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो इसका आंसर है रो। देखिए, अगर आप कहीं पर भी मकानों को अगर काउंट करेंगे तो वो एक लाइन में होंगे, यानी एक रो में होंगे। तो मकानों के लिए जो है रो का यूज़ किया जाता है। स्पेशली जो है मकानों के लिए हम रो का यूज़ करते हैं। रो का अर्थ होता है पंक्ति। तो मकान जो भी होते हैं वो पंक्तिबद्ध होते हैं, ठीक है। और जो पहाड़ पर्वत होते हैं वो चेन में होते हैं। यहाँ चेन का अर्थ होता है श्रृंखला, और ट्रेन का तो यहाँ कोई मतलब ही नहीं लग रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, अर्थात रो, इसमें सही ऑप्शन भरा जाएगा। She noticed a row of houses, यानी कि उसने जो है घरों की पंक्तियों को देखा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
तो क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने आ रहा है, ये भी फिल इन the blanks का ही है। तो देखिए, choose the correct form of expression to complete the sentence, यानी फिल इन the blanks आपको दिया हुआ है, इसमें से कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आप भरेंगे कि बिल्कुल सही सेंटेंस बन जाए। mp jail prahari दो हज़ार सत्रह का यह प्रश्न है। People who lives in small village are bound to see a good dot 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 of each other. Option A है सम, ऑप्शन बी है क्वांटिटी, ऑप्शन सी है डील और ऑप्शन डी है अमाउंट। तो आइए देख लेते हैं इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो इसका आंसर सी यानी कि डील इसमें बिल्कुल सही है। इसका अर्थ यह है कि पीपुल जो स्मॉल विलेज में रहते हैं उनके बीच बहुत अच्छी ही पारस्परिक मित्रता देखी जाती है। तो उनके उन, उन लोगों के बीच में बहुत अच्छी डीलिंग होती है, डीलिंग पावर बहुत अच्छी होती है, वे एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं क्योंकि वे लोग विलेज में रहते हैं, उनके अंदर चालाकी ये सब नहीं होता है, वे मतलब बहुत सिंपल तरीके से रहते हैं, बड़ी आसानी से एक दूसरे की भावनाओं को समझ लेते हैं। तो डीलिंग बहुत अच्छी होती है गाँव के लोगों के मध्य में। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। ये भी फिल इन the blanks नहीं, ये फिल इन the blanks का नहीं है, ये दूसरा क्वेश्चन है। Choose the option that picks out all the nouns in the sentence. वही जो आपको पहले आपको दिया गया था, ग्रुप फाइव लैब टेक्नीशियन दो हज़ार सत्रह के एग्जाम में आया हो, जो M P P E B exam कराती है ग्रुप फाइव लैब टेक्नीशियन का, वहां पर ये सेम टू सेम ये प्रश्न आया हुआ है। यहाँ पर भी आपको जो है नाउन्स को चुन करके आपको आंसर देना है। The tree can't be grown in such a cold climate as ours. Option A है ट्रीज, ऑप्शन बी है trees and climate, option C है ट्रीज और कोल्ड और ऑप्शन डी है क्लाइमेट। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होने वाला है, क्या यहाँ पर नाउन है। तो इसका आंसर है बी, यानी कि all the nouns in the sentence are trees and climate, यानी कि जो सुहाना मौसम है और जो पेड़ हैं, यही दो इसमें नाउन हैं। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर। क्वेश्चन नंबर पाँच एक बार फिर से फिल इन the blanks का है। Choose the correct form of expression to complete the sentence. Labour inspector बारह जनवरी दो हज़ार सत्रह के एग्जाम में दो बजे वाली जो शिफ्ट थी उसमें ये एग्जाम में ये प्रश्न सेम टू सेम ऐसा का ऐसा आया हुआ है। This is the dot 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 of the bicycle which was stolen. यह वही बाइस्किल है, यह उस बाइस्किल का विवरण है जो कि चोरी हो चुकी है। तो आइए देखते हैं इसका ऑप्शन क्या आना चाहिए। ऑप्शन ए है डिस्क्रिप्शन, ऑप्शन बी है अकाउंट, ऑप्शन सी इंफॉर्मेशन और ऑप्शन डी है प्रोफाइल। तो आइए देखते हैं क्या है इसका आंसर। इसका आंसर है यानी कि डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन का अर्थ क्या होता है? विवरण, यानी कि ये वही साइकिल का विवरण है जो कि चोरी हो चुकी थी। तो देखिए डिस्क्रिप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, क्योंकि अगर आप साइकिल का विवरण देंगे ना, अगर साइकिल की मतलब इसकी सीट रेड कलर की थी, इसके मडगार्ड में ऐसा लिखा हुआ था, या फिर इसका हैंडल इस रंग का था, या ऐसा हैंडल था, तो क्या आप दे रहे हैं? आप वहाँ पर डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं साइकिल का। साइकिल की कोई प्रोफाइल तो बनाएंगे नहीं, साइकिल की कोई सूचना तो देंगे नहीं, ठीक है, और साइकिल का कोई अकाउंट भी नहीं खोलेंगे। तो आप क्या करेंगे, साइकिल का डिस्क्रिप्शन देंगे, यानी कि जो चीज़ चोरी हो गई है उसका जो है हम विवरण देंगे कि ऐसी ऐसी थी, अगर आपको कहीं मिले तो हमको सूचित कीजिएगा। ठीक है, वहाँ पर सूचित कीजिए के लिए इन्फॉर्मेशन लगेगा, लेकिन आप जब विवरण देंगे तो वहाँ पर डिस्क्रिप्शन ही लगेगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर छह आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं प्रश्न नंबर छह।
तो क्वेश्चन नंबर छः है choose the option that best fill into the complete complete the given sentences, यानी कि यहाँ पर एक बार फिर आपसे फिल इन the blanks का पूछा गया। mpsi दो हज़ार चौदह के एग्जाम में आया हुआ है। All the news on television dot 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 bad, option इसमें ए है is, option B है आर, ऑप्शन सी है वर और ऑप्शन डी है हैव. तो क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए न्यूज़ के आगे पहले हमने आपको ये बताया था नियम कि न्यूज़ के साथ में कभी भी एस या एस नहीं लगाते, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एस लगा हुआ होता है और ये ऑलरेडी जो है बहुवचन होता है, यानी प्लूरल फॉर्म होता है, तो प्लूरल के साथ में हमेशा आर का यूज़ करेंगे। तो all the news on television are bad, यानी कि जो भी न्यूज़ टेलीविजन पर आ रही हैं वो सारी की सारी खराब हैं, यानी कि बुरी न्यूज़ हैं, जिसके लिए आर का यूज़ किया जाएगा क्योंकि प्रेजेंट की बात हो रही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो ये आ गया आपके सामने question number seven, read the sentences carefully and choose the error. इसमें आपको एरर फाइंड आउट करना है। S S C C H S L दो हज़ार उन्नीस का ये एग्जाम का ये क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है when the limestone, option B है just below the ground surface dissolve, option C है the land collapses and form ponds. तो इन चारों में आपको कौन सा यहाँ पर choose the read the sentence carefully and choose the error, इसमें कौन सा गलत आपको दिखाई दे रहा है वो आपको लिखना है इन चारों सेंटेंसों में। इन चारों सेंटेंसों से मिलकर के एक पूरा सेंटेंस बनेगा, उसमें एक गलत है वो आपको चॉइस मतलब सिलेक्ट करके लिखना है। आइए देखते हैं इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो इसका आंसर है सी, the lands collapses नहीं होगा यहाँ पर। देखिए जब हमने आपको कंपाउंड नाउन के बारे में बताया तब हमने आपसे बोला था कि जो कंपाउंड नाउन होते हैं उनमें मेन मेन जो वर्ड होता है उसमें एस या एस लगाते हैं। तो यहाँ पर कोलैप्सेस जो है वो मेन वर्ड है, लैंड्स तो एक जमीन है तो जमीन उसमें मेन वर्ड नहीं है, मेन वर्ड कोलैप्सेस है, इसलिए लैंड्स कोलैप्सेस की जगह लैंड कोलैप्सेस होगा। ठीक है, तो लैंड्स से एस हट जाएगा, लैंड कोलैप्सेस यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो पूरा बन जाएगा when the limestone just below the ground surface dissolve the land collapses and form ponds. ये पूरा का पूरा सेंटेंस आपका बन जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने आ रहा है फाइंड the error, यानी कि इसमें भी आपको एरर फाइंड आउट करना है। LABOUR INSPECTOR दो हज़ार सत्रह के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है। ऑप्शन ए है when I met Roger, option B है the couple of days back, option C है he was writing a new look और ऑप्शन डी है नो एरर। अगर इसमें कोई भी एरर नहीं है तो आप आंसर लगाएंगे डी। आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होने वाला है। देखिए इसका आंसर है बी, यानी कि जो डे है उसमें से एस हटा देंगे। तो when I met Roger, जब मैं रोजर से मिला था, तो the couple of days back, कुछ दिनों बाद। देखिए the couple already इसमें कपल लगा हुआ है तो इसमें फिर डेज में एस लगाने की जरूरत नहीं है। जहां पर भी कपल शब्द आता है तो उसके आगे एस या एस नहीं लगाते हैं, ये इसका रूल होता है। तो the couple of day back he was writing a new book, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो पूरा क्या बनेगा, when I met Roger the couple of day back he was writing a new book, ये सीधे का सीधा पूरा सेंटेंस आपका बन जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। ये आ रहा है आपके सामने क्वेश्चन नंबर नौ।
क्वेश्चन नंबर है fill in the blank with the correct word from the option given below. S S C C G L दो हज़ार अठारह के एग्जाम में आया हुआ है। फिल इन the blank आपको कंप्लीट करना है। The chief guest gave us his valuable, chief guest ने हमको अपना महत्वपूर्ण क्या दिया, आइए देखते हैं डॉट डॉट डॉट। तो देखिए एडवाइसेस, ऑप्शन बी है एडवाइस, ऑप्शन सी एडवाइस और ऑप्शन डी है एडवाइस। तो इसमें सही एडवाइस क्या होगा ये आपको अपना आंसर पिक करके लिखना है। देखिए एडवाइसेस में कभी ऐसे ही नहीं लगाते, तो पहला तो वैसे ही गलत हो गया, दूसरे एडवाइस की स्पेलिंग गलत है, और चौथा जो एडवाइस है उसका अर्थ दूसरा निकलता है, लेकिन जो सलाह देने वाला एडवाइस है वो आपका ऑप्शन नंबर सी में है, यानी कि जो सलाह देते हैं वो एडवाइस है A D V I C E, यानी नाउन फॉर्म जो है एडवाइस का वो ये होता है A D V I C E. तो आइए देखते हैं इसको जब हम फिट करेंगे अपने सेंटेंस में तो सेंटेंस पूरा क्या बनेगा। देखिए the chief guest gave us his valuable advice, यानी चीफ गेस्ट ने जो अपनी महत्वपूर्ण जो सूचना थी वो हमको दी, ठीक है, महत्वपूर्ण सलाह दी, सॉरी सूचना के लिए इंफॉर्मेशन आता है, सलाह दी, जो अपनी महत्वपूर्ण सलाह थी वो हमको दी, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने आ रहा है। देखिए India is a member of security dot dot dot, यानी इंडिया जो है वो सिक्योरिटी किसका मेंबर है, तो ये आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन देखिए mpsi दो हज़ार सोलह के बारह बजे वाली जो शिफ्ट थी उसमें ये प्रश्न ऐसे का ऐसा आया हुआ है। तो ऑप्शन ए है काउंसिल्स, ऑप्शन बी है काउंसलिंग, ऑप्शन सी है काउंसिल और ऑप्शन डी है काउंसिल। तो देखिए इसका आंसर क्या होने वाला है, स्पेलिंग इसमें अलग अलग है, हालांकि प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सेम हो रहा है लेकिन इसमें स्पेलिंग जो है अलग अलग है। आइए देखते हैं। तो इसका आंसर है सी, यानी कि जो काउंसिल शब्द है C U C O U N C I L, इसका अर्थ होता है परिषद। तो India is the member of security council, यानी कि भारत जो है वो सिक्योरिटी परिषद का एक मेंबर है। ये सही का सही जो आपका सेंटेंस हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा council, C O U N C I L, यानी काउंसिल का अर्थ यहाँ पर परिषद हो जाएगा। तो ये थे हमारे दस महत्वपूर्ण प्रश्न। तो ये प्रश्न आपको कैसे लगे अपना फीडबैक हमको कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा हो, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इस पर बहुत सारी टेस्ट सीरीज ऑलरेडी चल रही हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। चाहे साइंस की बात करें, हिंदी की बात करें, English की बात करें, मैथ की बात करें, पॉलिटी की बात करें, current affair with static G K की बात करें, तो सारी की सारी वीडियो जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। अलग अलग प्लेलिस्ट भी सबकी बना दी गई है, तो आप जाकर के वहां पर भी अपनी टेस्ट सीरीज दे सकते हैं और अपनी गुणवत्ता का पता लगा सकते हैं कि हमारा स्तर क्या है साइंस में, क्या है हिंदी में और क्या है पॉलिटी या फिर अन्य सभी सब्जेक्ट में। तो ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। जल्द ही मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। कल सुबह आपकी नई वीडियो आने वाली है, यानी कि दो हज़ार बीस में दिए हुए सभी पुरस्कार और खेल रत्न पुरस्कार जो भी होते हैं वो सारे के सारे के ऊपर एक वीडियो हम लेकर के आ जाएंगे। और जैसे कि आज सुबह हम वीडियो लेकर के आए थे कि जो निधन हुए हैं दो हज़ार बीस में महत्वपूर्ण व्यक्तियों के, उनके ऊपर महत्वपूर्ण वीडियो हमने बनाई थी, तो उस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा। और आगामी जो वीडियो आने वाली है, जो भी खेल रत्न पुरस्कार दिए गए हैं आगामी दो हज़ार बीस में जो है, तो वो सारे के सारे पुरस्कारों के ऊपर हम एक वीडियो बनाने वाले हैं। तो कल सुबह आपको आठ बजे वो सारी वीडियो मिल जाएगी। तो जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।